जय श्री राम, हर हर महादेव। जैसे आज उनको शहीद संजय जी को याद किया जा रहा है, वैसे ही कांटी वासियों को याद किया जाएगा कि अयोध्या में रामलला को 500 के साल के बाद जो विराजमान किया गया था, तो कांटी में एक भव्य आयोजन 9 दिनों का किया गया था। सुबह 8 बजे से और 14 जनवरी से 22 जनवरी तक 2 बजे से लेकर 5 बजे तक राम कथा का आयोजन रखा गया है। प्रशासनिक भी पूरी व्यवस्था मिल रही है, प्रशासनिक भी हम लोग को सहयोग मिल रही है।
उत्तर बिहार के महामंडलेश्वर अरेराज धाम के महंत महामंडलेश्वर श्री रविशंकर गिरी जी महाराज जो अरेराज धाम के महंत भी हैं, गरीबनाथ धाम के प्रधान पुजारी पंडित विनय पाठक जी।
और दबाएं बेल आइकन हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नगर परिषद कांटी के सेरना गांव में 14 जनवरी से शुरू हो रहे श्री राम कथा महोत्सव की भव्य तैयारी की अंतिम रूप में है। आपको बता दें कि 14 से 22 जनवरी तक श्री राम कथा महोत्सव का भव्य आयोजन किया गया है, जिसकी तैयारी पिछले एक महीने से किया जा रहा है। आयोजन स्थल से लेकर कांटी से मरवन रोड को सजा दिया गया है। टेंट पंडाल की खूबसूरती के साथ मुख्य द्वार पर बनाया गया गेट भी काफी आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। आयोजन स्थल पर यज्ञ मंडप के रंग रोगन की तैयारी अंतिम रूप पर है। इस स्थल के एक किलोमीटर के भीतर भव्य मेला का आयोजन किया गया है, जहां मनोरंजन की सभी सुविधाएं उपलब्ध है। मेला में ब्रेक डांस, झूला, छोटे बच्चों के लिए खेलने के लिए कई अन्य सुविधाएं, साथ ही मीना बाजार सहित कई तरह के आकर्षक झूला एवं अन्य सामग्री उपलब्ध है। मीना बाजार में दुकानें सजने लगी है। जरूरत के सभी उपयोगी सामान के अलावा बच्चों के लिए विभिन्न प्रकार के खिलौने एवं अन्य सामान भी उपलब्ध मिलेगा। साथ ही आज आयोजन समिति के अध्यक्ष पंडित शंभुनाथ चौबे, कार्यकारी अध्यक्ष मुखिया नवीन कुमार उर्फ शशि ठाकुर सहित अन्य राम भक्तों ने तैयारी का जायजा लिया और भक्तों से अपील की। इस मौके पर सहदेव राम, विजय कुमार, कुंदन कुमार, विवेक झा, सिट्टू ठाकुर, प्रकाश कुमार, शिवेंद्र कुमार सहित दर्जनों राम भक्त मौजूद थे।
पूरे जिले में प्रचार प्रसार है इस बात का और पूरा दुनिया इस बात से अवगत है कि भगवान श्री राम का प्राण प्रतिष्ठा उनके अपने घर में श्री अवध धाम अयोध्या में हो रहा है। उसी उपलक्ष्य में हमारे कांटी विधानसभा क्षेत्र के सिरना गांव में हम लोगों ने पूर्व से भी तय किया था और श्री राम कथा महोत्सव 14 जनवरी से प्रारंभ होगा और 22 जनवरी को इसका विराम, कथा विराम लेगी। इसके साथ साथ कथा के साथ साथ श्री कृष्ण लीला और अन्य झूला इत्यादि, मेला इत्यादि का पूरा व्यवस्था किया गया है।
तो अब अंतिम चरण में हम लोगों का ये तैयारी है। आप सब देख ही रहे हैं कि सब चीज़ का तैयारी हो चुका है और परसों हम लोग विधिवत इसका उद्घाटन करेंगे। आप लोगों को जानकारी दे दें कि उद्घाटन में उत्तर बिहार के महामंडलेश्वर अरेराज धाम के महंत महामंडलेश्वर श्री रविशंकर गिरी जी महाराज, जो अरेराज धाम के महंत भी हैं, और गरीबनाथ धाम के प्रधान पुजारी पंडित विनय पाठक जी, आध्यात्मिक गुरु पंडित कमलापति त्रिपाठी जी, ये त्रिमूर्ति आके श्री राम कथा महोत्सव में दीप प्रज्वलन करेंगे, उद्घाटन करेंगे और विधिवत राम कथा मनीष माधव जी ख्याति प्राप्त राम कथा के मर्मज्ञ उनके द्वारा कथा होगी। और बाकी भंडारे का भी इंतजाम, रोज़ के रोज़ भंडारे का इंतजाम होगा और अंतिम दिन शोभा यात्रा हम लोग निकालेंगे। शोभा यात्रा के बाद यहाँ फिर वापस आएंगे। वापस आने के बाद संपूर्ण भंडारा कम से कम पाँच से दस हज़ार आदमी का भंडारे का व्यवस्था और स्थानीय यहाँ के मुखिया मानिकपुर नरोत्तम पंचायत के मुखिया शशि ठाकुर जी, जिन्हें नवीन ठाकुर के नाम से भी जानते हैं हम लोग, इनकी कर्मठता और कार्यकारी अध्यक्ष होने के नाते और भगवत प्रेमी होने के नाते जो इनकी कर्मठता है, इस कर्मठता को मैं नमन करता हूँ। और इस बच्चे ने लगभग एक महीने से अपना सब काम धाम छोड़ के भगवान श्री राम के प्रति जो समर्पण दिखाया है, इसके लिए इनको कोटि कोटि धन्यवाद। और समाज के लोगों का जो सहयोग आया है, कांटी के अलावे और जगह के लोगों का जो सहयोग आया है या सहयोग कर रहे हैं, उसके लिए उन लोगों को भी बहुत बहुत साधुवाद।
अयोध्या में आज रामलला 500 साल के बाद विराजमान हो रहे हैं, उसी के याद करते हुए कांटी विधानसभा अंतर्गत सेरना चौक पर, जो कांटी मरवन रोड स्थित सेरना चौक पर राम कथा सह रासलीला का आयोजन किया जा रहा है, जो 14 जनवरी से 22 जनवरी तक चलेगा। 14 तारीख को सुबह 8 बजे से कलश यात्रा चल रहा है। बिहार में भी कोई याद करेंगे कि रामलला 500 साल के बाद अयोध्या में जैसे विराजमान हुए थे, वैसे ही बिहार के लोग याद करेंगे कि बिहार में भी कोई जगह है जो उनको याद में चौदह नौ दिनों का यज्ञ कराया गया और सेरना गांव में दस हजार लोगों का भंडारा कराया कराया गया तमाम कांटी विधानसभा लोगों के सहयोग से। उन्हीं को याद करते हुए, और ख़ास बात, अहम बात यह है कि कांटी और बिहार में एक अहम भूमिका अयोध्या मंदिर निर्माण में रखने वाले संजय जी, जो साइन निवासी है, जो कांटी निवासी है, वो अयोध्या में शहीद हुए थे रामलला के विराजमान कराने के मंदिर में उनके घर में स्थापना कराने के लिए शहीद हुए थे। उन्हीं को याद करते हुए यह भव्य आयोजन किया जा रहा है कि जैसे आज उनको शहीद संजय जी को याद किया जा रहा है, वैसे ही कांटी वासियों को याद किया जाएगा कि अयोध्या में रामलला को 500 के साल के बाद जो विराजमान किया गया था, तो कांटी में एक भव्य आयोजन नौ दिनों का किया गया था और दस हजार लोगों को भंडारा किया गया था। उसी कड़ी में चौदह तारीख को सुबह आठ बजे से लगभग 200 से 250 कलश यात्रा का कार्यक्रम रखा गया है सुबह आठ बजे से और 14 जनवरी से 22 जनवरी तक दो बजे से लेकर पाँच बजे तक राम कथा का आयोजन रखा गया है और सात बजे से लेकर ग्यारह बजे तक राधा कृष्ण रासलीला का आयोजन है। और जग स्थल सेरना चौक मरवन कांटी रोड पर यहाँ पर तरह तरह का झूला का आयोजन किया गया है, तरह तरह के खाने के पकवान की व्यवस्था किए गए हैं, बच्चों के मनोरंजन की व्यवस्था किए गए हैं, यहाँ पर साफ सफाई की उत्तम व्यवस्था की गई है, सुरक्षा की व्यवस्था की गई है। हर ढंग से यहाँ विधि व्यवस्था सब ढंग से पूरे एकदम दो चार पाँच दस पचास गांव के लोग जो आसपास के गांव के लोग हैं सब लोग तत्परता से मिलकर यहाँ पर सहयोग कर रहे हैं, तन मन धन से और शारीरिक रूप से भी सहयोग कर रहे हैं। यहाँ प्रशासनिक भी पूरी व्यवस्था मिल रही है, प्रशासनिक भी हम लोग को सहयोग मिल रही है। आगे भी हम लोग कामना करते हैं, आशा करते हैं प्रशासन से कि नौ दिन के इस जग में उन लोगों का भी हम लोग को भरपूर सहयोग मिले और तमाम कांटी विधानसभा वासियों से निवेदन करते हैं, विनती करते हैं कि जहां तक भी हम लोगों द्वारा हम लोग नहीं पहुंच पाए हैं, जग समिति नहीं पहुंच पाए हैं, वहां तक के लोग भी इस जग में राम रस का लुत्फ उठाए, राम रस का रस का लुत्फ उठाते हुए जग में आए और तन मन धन से अपना सहयोग करें। जय श्री राम।